हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम लोग बात करेंगे how to get maximum output from test series. ठीक है, मैक्सिमम आउटपुट कैसे लाएं test series से। देखो, अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं, आप चाहते हैं gate में अच्छी रैंक लाना, तो आपने एक या दो test series में तो कम से कम एनरोल जरूर करवाया होगा। तो अब बात ये आती है कि test series में एनरोल तो करवा लिया, लेकिन टेस्ट लिखने कब हैं? ठीक है, तो देखो बेसिक सी बात है, जैसे सपोज करो मैं toc का एग्जांपल लेता हूं, आपने पूरा toc सब्जेक्ट पहले कंप्लीट करना है, उसके बाद सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और उसके बाद test series के बारे में सोचना है। मेरी सजेशन है, काफी स्टूडेंट्स को मैं देखता हूं test series में एनरोल करवाते ही फटाफट से टेस्ट लिखना शुरू कर देते हैं। प्लीज ऐसे काम मत करो, इससे कोई भी फायदा नहीं होगा आपको। ठीक है, GATE is all about practice. तो पहले आपको अच्छे से कंसेप्ट सारे सीखने हैं, कंसेप्ट सीखने से आपको इतनी नॉलेज मिल जाएगी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आप सॉल्व कर लेंगे तो कंसेप्ट्स इतने हद तक पक्के हो जाएंगे और इतनी ज्यादा नॉलेज आपको मिल जाएगी। अभी पहले इतनी नॉलेज है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बाद आपकी नॉलेज इतनी ज्यादा हो जाएगी। अब इतनी ज्यादा नॉलेज, हर एक एक चीज आपके माइंड में फिट है, उसके बाद जब आप टेस्ट देंगे तो आप सोचो आपका आउटपुट कितना अच्छा आएगा और रैंक भी कितनी अच्छी आएगी। देखो सीधी सी बात है, अगर आपने प्रॉपर सब्जेक्ट भी नहीं पढ़ा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी नहीं किए, आप टेस्ट लिखने बैठ गए, तो ऑब्वियसली क्या होगा, अभी रैंक कम आएगी, रैंक कम आएगी तो आपको खुद से डिमोटिवेशन फील होएगा और आप छोड़ देंगे टेस्ट लिखना, फ्रस्ट्रेशन भी पैदा होगी। तो वो सब ना आए इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, पहले आपको पूरा सब्जेक्ट अच्छे से कंप्लीट करना है, उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और उसके बाद test series करनी है। ठीक है, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट आप आराम आराम से एक एक करके टेस्ट देंगे और रैंक भी जरूर अच्छी आएगी क्योंकि आपके कंसेप्ट ऑलरेडी क्लियर होंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपने सॉल्व कर रखे होंगे। लेकिन अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व नहीं किए और आपने पहले ही test series दे दी, ऑब्वियसली आपके नंबर भी कम आएंगे और जो कंसेप्ट्स आप अप्लाई कर सकते थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको बहुत नॉलेज मिलेगी, जो आप कंसेप्ट्स अप्लाई कर सकते थे वो आपने अप्लाई नहीं किए और क्वेश्चन गलत हुए। क्वेश्चन गलत हुए तो आपने क्या किया, जो भी सॉल्यूशंस थे वो सॉल्यूशन देख लिए, वीडियो सॉल्यूशन थे तो वीडियो सॉल्यूशन देख ली, क्योंकि जो भी test series होंगी उनमें कहीं ना कहीं वीडियो सॉल्यूशंस होती हैं और कई बार टेक्स्ट में सॉल्यूशन दिए होती हैं, तो आपने टेक्स्ट वाले सॉल्यूशन देख ली, समझ लिया और कहा ठीक है जी चलो ऐसे क्वेश्चन हो जाएगा, बट आपने कंसेप्ट अप्लाई नहीं किए, अप्लाई नहीं किए तो आपके माइंड में चीजें फिट नहीं होंगी। तो प्लीज इस बात को समझो, जबरदस्ती क्वेश्चंस को सॉल्व करके कुछ नहीं होगा, आपको कंसेप्चुअल वे में, मीनिंगफुल वे में क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। और वो कैसे होंगे, जब आपके पास नॉलेज बहुत ज्यादा प्रॉपर होगी। मेरे को काफी स्टूडेंट्स कमेंट करके बताते हैं कि सर आपका वे बहुत अच्छा है क्वेश्चंस को एक्सप्लेन करने का, आप बहुत अच्छे से क्वेश्चंस बता पाते हैं। मैं इसलिए बता पाता हूं क्योंकि नॉलेज बहुत अच्छी है। वो नॉलेज कैसे आई है, बार बार चीजों को पढ़ के, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करके। कंसेप्ट सारे मेरे माइंड में एकदम फिट हैं। अगर कंसेप्ट फिट हैं तो जो भी मैं क्वेश्चन देखता हूं तो एक झटके में उसको सॉल्व करता हूं, अप्रोच एकदम सीधी मेरे को समझ में आ जाती है। तो आपका भी माइंड एकदम वैसा फिट हो जाएगा और ऐसा सेट हो जाएगा क्योंकि कंसेप्ट बहुत ज्यादा होंगे आपके माइंड में। समझ रहे हो? देखो जितनी ज्यादा चीजें होंगी आप उतनी चीजों के साथ टॉस करके आप उनको किसी भी तरीके से घुमा फिरा के लगा करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
तो प्लीज इस बात को समझ लो, पहले आपको पूरा सब्जेक्ट अच्छे से समझना है, समझने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं, और अगर मेरी बात मानो तो दो तीन रिवीजन भी अच्छे से कर लो, मतलब एक दो महीने के बाद आप टेस्ट देना स्टार्ट करो। इमीडिएटली भी बेशक से टेस्ट मत दो, क्योंकि इमीडिएटली टेस्ट दोगे तो फिर वही बात है, माइंड में ना मैच्योरिटी नहीं आती है चीजों को लेकर के। तो चीजों की मैच्योरिटी कब आएगी, जब आप बार बार चीजों को रिवाइज कर लेंगे, और रिवाइज करने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी आपने कर रखे हैं, तो सब कुछ आपके माइंड में होगा और अप्रोच आप बहुत जबरदस्त और बहुत अच्छी अप्रोच से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। अच्छा, एक बात मैं आपको और बताता हूँ, जब आप इतना सब कुछ कर रहे हैं, जब आप टेस्ट दे रहे हैं, एक घंटा आपने टेस्ट को दिया है, तो एटलीस्ट एक घंटा उसको एनालाइज भी करो। टेस्ट लिखने का अगर एक घंटा है तो आपने एक घंटा टेस्ट को लिखा है, उसके बाद एटलीस्ट एक घंटा उसको एनालाइज जरूर करो। उस एक घंटे में आपको करना क्या है, देखो भाई, पहली बात तो सारे वीडियो सॉल्यूशंस आपको देखने हैं, या जो भी टेक्स्ट में सॉल्यूशंस दिए हैं वो आपको देखने हैं। नॉलेज की आपके अंदर भूख होनी चाहिए अगर आपको gate में रैंक लानी है तो। नॉलेज की भूख मतलब इन द सेंस आपको अपने आप मन करना चाहिए कि मैं सर का भी तो देखूं, जो भी टीचर ने ये you can say test series बना रखी है वो बहुत नॉलेजेबल होगा, वो काफी साल से पढ़ा भी रहा होगा, है ना। तो इतनी नॉलेज है अगर उसको, उसने कुछ क्वेश्चंस बनाए हैं तो उसका वे भी तो समझो, उसने कैसे सॉल्व किया क्वेश्चन को, ठीक है। ये नहीं कि मेरा ठीक होगा तो चलो ठीक है, अभी बाकी देखने की जरूरत नहीं है, नहीं, आपको चाहे क्वेश्चन ठीक हुआ है चाहे गलत हुआ है, देखो गलत हुआ तो, तो आप ऑब्वियसली सोल्यूशन देखेंगे ही, लेकिन ठीक हुआ है तो भी आपको सोल्यूशन देखनी है। एटलीस्ट मेरा ये मानना है कि अगर किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के आपके पास चार तरीके हैं तो आपको चारों तरीके आने चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता gate में कौन सा तरीका आपको यूज करना पड़ जाएगा। क्योंकि देखो एग्जाम में बहुत ज्यादा प्रेशर होगा, जिस तरीके से आप अभी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं शायद उस तरीके से gate एग्जाम में आप क्वेश्चन को सॉल्व ना कर पाए। तो सबसे बेस्ट वे क्या है, सारे तरीके के मेथड्स आपको आने चाहिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ नॉलेज की भूख होना बहुत जरूरी है। अगर आपके अंदर नॉलेज की भूख होएगी ना तो आप हर एक वे को समझने की कोशिश करेंगे, और अगर आप हर एक वे को समझने की कोशिश करेंगे और आपके gate एग्जाम वाले दिन बहुत माइंड पे प्रेशर है तो आपको खुद नहीं पता लगेगा कि आप क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर जाओगे। क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में बहुत सारी ट्रिक्स हैं, कोई ना कोई ट्रिक तो काम आएगी, कोई ना कोई वे तो काम आएगा जिससे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, समझ रहे हो? तो इसलिए मेरी सजेशन है हर एक वे आपको आना चाहिए, और जो भी वीडियो सॉल्यूशंस आपको नजर आती हैं या जो भी टेक्स्ट बेस्ड सॉल्यूशन आपको नजर आती हैं, एटलीस्ट आप उनको एक बार जरूर देखेंगे, ठीक है। और एक या दो पेज में हर एक टेस्ट को समराइज करके लिख लो, ताकि जब लास्ट का महीना होगा दिसंबर जनवरी में, आप उनको फटाफट पेज पलट पलट के एक एक करके क्वेश्चंस को देखते जाएं, फटाफट से आपको चीज याद आते जाएंगे कि ठीक है, अच्छा ये क्वेश्चन ऐसे सोल्व हुआ था, ये क्वेश्चन ऐसे सोल्व हुआ था, एंड सो ऑन। मेरा मेन कंसर्न ये है कि आपके दिमाग में नॉलेज बहुत ज्यादा होनी चाहिए। जब आपके दिमाग में नॉलेज बहुत ज्यादा होगी ना तो gate के एग्जाम में आपको घबराहट बिल्कुल महसूस नहीं होगी और आप क्वेश्चन को किसी ना किसी तरीके से सॉल्व जरूर करके आएंगे, इस बात की मैं गारंटी लेता हूं।
ठीक है, तो हर एक वे आपको आना चाहिए, इस चीज को अच्छे से माइंड में बिठा के रखना। ठीक है, तो यही सबसे बेस्ट वे आउट है। मैं आपको समरी में बता देता हूं। सबसे पहला क्या करना है, आपको सब्जेक्ट की नॉलेज लेनी है अच्छे से। सब्जेक्ट की नॉलेज लेने के बाद आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और उसके बाद बेटर वे तो है कि एक से दो मंथ आप कम से कम वेट करें, एक या दो मंथ आप वेट करें, क्योंकि ताकि मैच्योरिटी आ जाए माइंड में, आप काफी बार उसके रिवीजन भी कर लेंगे सब्जेक्ट की, और उसके बाद आप test series दें। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो वो बात अलग है, बट मेरी सजेशन यही है कि आप कुछ टाइम वेट करें। ठीक है, test series में ए टू जेड आपको नॉलेज सब्जेक्ट की होनी चाहिए, आपको सब कुछ माइंड में फिट होना चाहिए। उसके बाद जब आप टेस्ट करेंगे तो आपको देखना कॉन्फिडेंस ही अलग होगा और आपको खुद भी समझ नहीं आएगा कि मैंने क्वेश्चन को सॉल्व कैसे कर दिया, क्योंकि चीजें बहुत ज्यादा फिट होंगी माइंड में, इसलिए। ठीक है, अच्छा जी, तब test series देनी है। और उसके बाद जब आपने एक टेस्ट लिखा है, एक टेस्ट को करने में आपको से वन आवर लगा है, एक घंटा लगा है, तो एटलीस्ट वन आवर में आपको उसको एनालाइज जरूर करना है। मैं काफी बार देखता हूं, मैं हमेशा ये सजेशन देता हूं स्टूडेंट्स को, बट काफी सारे स्टूडेंट्स आलस मान लेते हैं, वो कहते हैं ठीक है टेस्ट हो तो गया बार, इसको क्या एनालाइज करें and so on, but please analyse जरूर करो। ठीक है, क्योंकि अगर आपने एनालाइज नहीं किया तो आज आपने टेस्ट लिखा है ना, कल परसों तरसों तक या मैक्सिमम से मैक्सिमम दस पंद्रह दिन में वो सब भूल जाओगे आप, और वही क्वेश्चन अगर gate में आएगा तो फिर आपसे सॉल्व नहीं होगा, आप भूले पड़े होंगे। तो बेटर क्या है, एक घंटा एटलीस्ट आप उसको एनालाइज करो और एक से दो पेजेस में उसकी समरी तैयार कर लो उस टेस्ट की, ताकि इस समरी का यूज क्या होगा, अभी यूज नहीं होगा, इस समरी का यूज होगा आपके लास्ट के मंथ्स में, लास्ट के मंथ्स में, मतलब दिसंबर जनवरी में। आप फटाफट से पेजेस को पलटते जाएंगे और क्वेश्चंस को देखते जाएंगे। ये सबसे बेस्ट वे आउट है। इससे आप मतलब you can say maximum output आप test series से लेके आएंगे, आप चाहे कोई भी test series लिख रहे हो। बेशक से दो test series मत लो, एक test series लो, लेकिन उसको अच्छे से देना है और एनालाइज जरूर करना है। ठीक है, अच्छा ये तो कहानी है सब्जेक्ट वाइज टेस्ट की। जो फुल लेंथ टेस्ट हैं, प्लीज मेरी सजेशन है अभी उनको मत लिखो। फुल लेंथ टेस्ट को आपको एकदम एंड में करना है। अगर आपका ऑलरेडी syllabus कंप्लीट हो चुका है, आपको सब कुछ आता है तो वो बात अलग है, लेकिन अगर आपके अभी कंसेप्ट्स रहते हैं, टॉपिक्स आपको अभी नहीं आते हैं, तो प्लीज अननेसेसरी फस क्रिएट मत करो, क्योंकि वो क्वेश्चंस आपसे सॉल्व नहीं होंगे, नंबर कम आएंगे और फिर दिमाग में प्रेशर आएगा, डिप्रेशन फील होगा एंड सो ऑन, फ्रस्ट्रेशन मैं नहीं चाहता आपके माइंड में आए, इसलिए आपको एकदम एंड में देने हैं। एंड में मतलब दिसंबर जनवरी के महीने में ये सब टेस्ट आप करेंगे। ठीक है, फुल लेंथ टेस्ट। ओके, चलो ठीक है, that's it, this is all about your test series. ये काफी स्टूडेंट्स मेरे को रिक्वेस्ट कर रहे थे, इसलिए मैंने एक वीडियो बना दिया है। और एक बात मेरे को आपसे और करनी है, from the bottom of my heart I really thank you all of you. आप लोग मुझे बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स मिल रहे हैं, जिससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है।
क्योंकि कई कई बारी क्या होता है ना, रात के दो बजे होते हैं, मैं बहुत थका हुआ होता हूँ, फिजिकली भी बहुत थका हुआ होता हूँ, मेंटली भी बहुत थका होता हूँ, मेरे अंदर बिल्कुल हिम्मत नहीं होती वीडियो बनाने की, लेकिन कोई ना कोई कमेंट ऐसा आता है और मैं एकदम कमेंट देखता हूँ और पता नहीं कहाँ से मेरे अंदर ताकत आती है, मैं खड़ा हो जाता हूँ और वीडियो बना देता हूँ आपको, आप लोगों के लिए, ठीक है। तो अच्छे अच्छे कमेंट्स आप मुझे देते रहो, उससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है। और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ चैनल को शेयर करो ताकि मुझे बहुत अच्छे से मोटिवेशन मिले और मैं काम बहुत अच्छे से कर सकूँ और आपके फ्रेंड्स को भी नॉलेज मिल सके, उनकी भी हेल्प हो सके, क्योंकि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा रहा हूँ, मैं किसी से कोई मनी तो चार्ज नहीं कर रहा हूँ इस चीज़ के लिए, ठीक है। चलिए, okay, thank you all of you, bye bye.